आज के इस वीडियो में बात करने वाले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर आपको बताएंगे। ये जो OPGW cable है, जिसे optical ground wire, optical fibre composite overhead ground wire भी कहा जाता है, ये क्या होते हैं, मतलब इसे क्यों यूज़ में ले रहे होते हैं, ये क्या कर रहे होते हैं और कैसे कर रहे होते हैं। साथ ही साथ आपको इंटरनेट के बारे में भी एक बहुत ही अच्छा आइडिया देंगे। ये इंटरनेट जो आप यूज़ कर रहे हो वो किस तरीके से काम करते हैं। अगर आपको ये सारी बातें जानना है तो इस वीडियो को देखते रहिए, आपको कुछ नया तो क्या बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। तो ये जो transmission line है उसके ऊपर जो सबसे टॉप में आप वायर देख रहे हैं, जो पतला सा आपको कुछ दिख रहा है, यही आपका OPGW cable है। इसे ही optical ground wire कहा जाता है। हालांकि इसके नाम से ही आपको काफ़ी कुछ पता चल रहा है, बट फिर भी अगर आपको बताएं कि इसे किस लिए यूज़ की जाती है, तो क्या ये हमारे बिजली को हमारे घरों तक पहुंचाता है? नहीं जी, बिजली को ये हमारे घरों तक नहीं पहुंचाता है। तो फिर ये क्या करता है, आप इसको देख पा रहे होगे कि ये हमारे टावर से डायरेक्टली कनेक्टेड होता है, इलेक्ट्रिकली कनेक्टेड होता है। बिजली को पहुँचाने वाला जो तार होता है उसको हम इंसुलेटर की मदद से जो है उसको टावर से कनेक्ट करते हैं। तो अगर ये फेज़ वायर डायरेक्टली हम टावर से इलेक्ट्रिकली कनेक्टेड कर दें, तब तो कोई भी बिजली हमारा जो भी करंट वरंट आ रहा है वो हमारे घरों तक नहीं पहुंचेगा, वो डायरेक्टली टावर से जो है होते हुए हमारा नीचे ग्राउंड हो जाएगा। तो इसी वजह से जो है हम नहीं चाहते हैं कि भाई वो ग्राउंड हो, इसलिए इंसुलेटर की मदद से हम उसको जो है नीचे लटकाते हैं ताकि जो भी बिजली है हमारे घरों तक पहुंचे। पर ये जो ऊपर वाला वायर है इसको हम लोग जानबूझ करके इस टावर से कनेक्ट करते हैं, इलेक्ट्रिकली कनेक्टेड होता है। और आप जानते हैं कि ये जो टावर का जो पूरा बॉडी है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो आपके ग्राउंड से कनेक्टेड होता है। तो इनडायरेक्टली आप कह सकते हैं कि जो ऊपर वाला वायर है वो आपके ग्राउंड से कनेक्टेड है, और इसके नाम से भी आपको समझ में आता है, इसके नाम पे ही जो है आपको ground wire दिख रहा है। तो आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा, यार फिर क्या मतलब हुआ इस वायर का, हम तो इसके अंदर से करंट फ्लो ही नहीं करवा सकते हैं, अगर करंट फ्लो करवाएंगे तो ये टावर के थ्रू होते हुए वो ग्राउंड हो जाएगा। तो भाई आप सही सोच रहे हो और हम चाहते ही ऐसा कि ऐसा हो। तो अगर मैं आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड बताऊं तो ये जो ऊपर वाला वायर आप देख रहे हैं ये हमारे transmission line को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा होता है। प्रोटेक्शन किससे और कैसा प्रोटेक्शन? लाइटनिंग स्ट्राइक से। ये जो बिजली गिरता है ना, अगर ये जो बिजली है आपके मान लीजिए फेज़ वाले वायर में गिर जाएगा, तो आप जानते हैं कि फेज़ वाला वायर में अगर वो बिजली गिरता है तो उस फेज़ वायर का जो वोल्टेज है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा, जिसे सर्ज वोल्टेज बोलते हैं। करंट भी जो है आपको काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे मिलेगा, सर्ज करंट बोलते हैं। और ये हाई वोल्टेज हाई करंट आपके सिस्टम में जो भी उपकरण लगा हुआ है उसको डैमेज कर सकता है या आपके transmission line को ही जो है ट्रिप कर सकता है। और इनकेस मान लीजिए बहुत बड़ा transmission line अगर आपके सिस्टम से ट्रिप होता है तो डिमांड सप्लाई के बीच का जो बैलेंस है वो गड़बड़ाएगा, कैस्केडिंग इफेक्ट आपको देखने मिल सकता है, उसकी वजह से ब्लैकआउट भी हो सकता है। तो ये जो लाइटनिंग स्ट्राइक है, ये जो बिजली है, वो अगर हमारे फेज़ वायर पे गिर जाता है तो इतनी सारी जो है प्रॉब्लम हमें देखने मिल सकती है। तो इस चीज़ से बचाने के लिए हम क्या करते हैं, इस वायर को लगाते हैं। वो जो ground wire आप देख रहे हो ना, जो टॉप में लगा हुआ रहता है, तो उसको लगाने से होता है क्या है कि जब भी आसपास अगर बिजली गिरने वाला होता है तो वो फेज़ वायर पे ना गिर करके जो है उस वायर पे गिरना ज़्यादा पसंद करता है और वहाँ पे गिरेगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भैया, हमने उसको बनाया ही उस तरीके से है, उसको जो है हमने टावर के साथ कनेक्ट कर दिया और हमारा टावर जो है ग्राउंड है, यानी कि वो जितना भी सर्ज वोल्टेज है, सर्ज करंट है, हमारा ग्राउंड हो जाएगा और इस तरीके से हमारे फेज़ वायर को वो प्रोटेक्ट कर देगा, पूरे transmission line को जो है हमारा प्रोटेक्ट कर देगा।
सर पर ऐसा क्यों सर? ये जो लाइटनिंग स्ट्राइक है वो तो हमारे फेस वायर पे भी तो गिर सकता है ना सर, वो तो हमारे अर्थ वायर से कितना दूर होता है, वो तो आर्म्स में हमारा कनेक्टेड होता है ना, और उसको तो हम एकदम टॉप में कनेक्ट कर रहे हैं, सेंटर में कनेक्ट कर रहे हैं।
क्या बात है, मतलब चिंटू सही मायने में दिन पर दिन जो है ना होशियार होते जा रहा है, मतलब बहुत सही सवाल पूछा है। और ये सवाल जो है ना हो सकता है आपके दिमाग में भी आया होगा कि यार मतलब हमारा फेज़ वायर तो आर्म्स से इंसुलेटर के थ्रू होते हुए हमारा कनेक्टेड होता है, तो वो तो कितना दूर है और हमारा जो अर्थ वायर वो सेंटर में है, तो फिर हमारे अर्थ वायर पे ही क्यों गिरेगा, हमारे फेज़ वायर पे क्यों नहीं गिर सकता है। तो देखिए मैंने कहा आपको कि वो ज़्यादा पसंद करता है हमारे अर्थ वायर पे गिरना, तो उसके पीछे क्या रीज़न है। तो मैंने आपको हमेशा बताया कि जो करंट होती है ना वो हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ फ्लो होती है। अब देखिए ये सिर्फ करंट की बात नहीं कर रही, ये नेचर का लॉ ही है कि कोई भी चीज़ जो है हायर से लोअर की तरफ मूव करता है। अगर हम पानी की बात करें तो वो हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ मूव कर रहा होता है। आप कभी मेट्रो स्टेशन के अंदर आप गए हैं, अगर अंडरग्राउंड मेट्रो स्टेशन है तो आप नीचे उतरे हुए तो आपने नोटिस किया होगा कि सामने से बहुत ज़्यादा हवा आता है, नीचे से हवा आता है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि नीचे का जो एयर प्रेशर होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है हमारे ऊपर के कंपैरिजन में, इसलिए एयर भी जो है ना हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ मूव कर रहा होता है। तो किसी भी चीज़ को ना हाई प्रेशर में रहने का आदत नहीं है, हमारा इंसानी ब्रेन भी जो है ना ज़्यादा प्रेशर में ना झेल नहीं पाता है, हम सुकून से रहना पसंद करते हैं। और ये जो लाइटनिंग स्ट्राइक है वो क्या है, एक प्रकार का करंट ही है, बहुत हाई करंट है, बहुत कम समय में बहुत हाई करंट होता है। तो ये भी जो करंट है वो कहाँ फ्लो होना चाहेगा, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ फ्लो होना चाहेगा। और ये जो अर्थ वायर है वो हमारा ग्राउंड से कनेक्टेड होता है, यानी कि जीरो पोटेंशियल होता है। अगर हम फेज वायर की बात करें तो वो ऑलरेडी काफ़ी हाई पोटेंशियल में होता है, वहाँ पे 400 केवी की बात कर रहे होते हैं हम, 132 केवी की बात कर रहे होते हैं या 220 केवी की बात कर रहे होते हैं, तो ऑलरेडी काफ़ी हाई वोल्टेज में होता है। तो अब खुद बताइए आपके कौन से वायर में गिरना ज़्यादा पसंद करेगा। ज़ीरो आपका काफ़ी लो पोटेंशियल है, ऑलरेडी यहाँ पे हम हज़ारों वोल्टेज की बात कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि आपका ज़ीरो पे वो गिरना पसंद करेगा। तो इसलिए जो है जो ऊपर में हमने वायर लगा रखा है वो ज़ीरो पोटेंशियल होता है, तो जो भी लाइटनिंग स्ट्राइक होता है अगर उसके आसपास भी वो गिरने वाला होता है तो उस वायर पर ही वो गिरता है और टावर से होते हुए हमारा ग्राउंड हो जाता है। तो इन शॉर्ट मैं आपको बताऊं तो ये जो हमारा ground wire है ये हमें लाइटनिंग स्ट्राइक से प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा होता है। तो क्या इसका काम बस इतना ही है? नहीं, इसे dual-functioning cable भी कहा जाता है। ये दो दो काम कर रहा होता है, हमारे प्रोटेक्शन तो प्रोवाइड कर ही रहा होता है, साथ ही साथ ये कम्युनिकेशन पर्पस के लिए यूज़ में ले रहा होता है। जैसा कि मैंने आपको एक वीडियो बनाया था जहाँ पे पीएलसीसी के बारे में आपको बताया था, तो वहाँ बताया था कि किस तरीके से दो सब स्टेशन आपस में कम्युनिकेट कर पा रहे होते हैं, कैसे बातचीत कर पा रहे होते हैं। बहुत सारे कम्युनिकेशन के बारे में हमने जाना था कि सिर्फ फ़ोन से ही बात नहीं कर रहे होते हैं, हम लोग डायरेक्ट ट्रिपिंग सिग्नल भी भेजते हैं, एक सब स्टेशन से दूसरे सब स्टेशन को कंट्रोल कर पा रहे होते हैं, वहाँ का क्या वोल्टेज, करंट, रीडिंग सब कुछ जो है सारा इन्फॉर्मेशन दूसरे सब स्टेशन से जो है एक्सेस किया जा सकता है। तो ये सारा जो काम है ना, कम्युनिकेशन का जो काम है, ये इस वाले वायर से भी किया जा सकता है। तो आप सोच रहे हो कैसे भाई? तो अगर आप इस optical ground wire का कंस्ट्रक्शन देखेंगे तो बाहर से तो ये आपको ए सी एस आर कंडक्टर जैसा ही दिखता है, पर अंदर में इसका optical fiber cable होता है। अब ये optical fiber cable क्या होता है, तो इसको इस तरीके से समझा जा सकता है कि जो optical fibers होते हैं वो एक स्पेशल टाइप का वायर होता है। जैसे नॉर्मल जो हमारे वायर होते हैं, कॉपर के वायर की बात कर रहे हैं, एल्युमिनियम के वायर की बात कर रहे हैं, अगर मान लीजिए उसको कम्युनिकेशन पर्पज़ के लिए हम यूज़ में ले रहे होते हैं तो कैसे हमारा एक जगह से दूसरी जगह हमारा वॉइस पहुंच रहा होता है, कैसे कम्युनिकेशन हो पा रहा है, कैसे डेटा हमारा ट्रांसमिट हो रहा होता है, तो वहाँ आपको पता है कि भाई करंट फ्लो हो रहा होता है, हमारे इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे होते हैं। बट इस optical fiber में ये जो डेटा है, हमारा जो वॉइस है, वो लाइट के फॉर्म में ट्रैवल कर रहा होता है, ट्रांसमिट हो रहा होता है। अब इसका फ़ायदा ये है ना कि लाइट आप जानते हैं कि बहुत ही ज़्यादा स्पीड में ट्रैवल करता है, उसका जो स्पीड है वो three into ten to the power eight metre per second होता है, यानी कि जो आपका कम्युनिकेशन है वो बहुत ही फास्ट होता है। तो ये जो आपका पी एल सी सी जो मैंने सिस्टम बताया था ना, जहाँ से हम लोग कम्युनिकेशन कर रहे थे, उसी पावर कंडक्टर से हमारा कम्युनिकेशन हो पा रहा था, तो उसके कंपैरिजन में ये काफ़ी बेहतर है आपके स्पीड के मामला में भी, रिलायबिलिटी के मामला में भी। और साथ ही साथ चूँकि यहाँ पे जो हमारा डेटा ट्रांसमिट हो रहा है वो लाइट के फॉर्म में हो रहा है, तो इसमें किसी भी प्रकार का इंटरफेरेंस नहीं होता है, क्योंकि आपको पता है कि जब हमारे नॉर्मल कंडक्टर से करंट फ्लो होता है तो वो चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है और एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड उसको जो है डिस्टर्ब कर सकता है, इंटरफेयर कर सकता है, तो उसकी वजह से जो है नॉइज़ क्रिएट होता है हमारे कम्युनिकेशन सिग्नल के अंदर। पर यहाँ इस optical fiber में हमने डेटा का नेचर ही चेंज कर दिया, इसको लाइट के फॉर्म में ट्रांसमिट कर रहे हैं तो कोई भी इंटरफेरेंस आपको देखने नहीं मिलता है। तो बहुत सारे इसके एडवांटेजेस हैं। अब देखिए ये वही ऑप्टिकल केबल है ना जो आपके इंटरनेट में यूज़ में ली जाती है, तो क्या इसके मदद से इंटरनेट यूज़ में लिया जा सकता है, इंटरनेट हम चला सकते हैं? जी हाँ, इसके मदद से भी आप इंटरनेट चला सकते हैं। अगर चाहे कंपनी तो इसको जो है ना रेंट में दे सकता है, जो टेलीकॉम कंपनी होती है बड़ी बड़ी, तो वो इसकी मदद से जो है अपने सर्विस को दे सकता है बहुत ही ईजिली। आप सोच रहे होगे ऐसा कैसे होगा, क्योंकि आप इंटरनेट को अगर समझोगे ना कि इंटरनेट किस तरीके से काम कर रहा है, तो वो एक प्रकार का इंटरनेट है, बहुत बड़ा जाल हमने बिछा रखा है, और ये सारा जाल किस चीज़ का है, वो optical fiber cable का ही होता है। नॉर्मली जो ऑप्टिकल केबल हमने बिछा रखा है या तो वो अंडरग्राउंड है या अंडर सी है, मतलब समुद्र के नीचे से जो है वो जा रहा होता है। आप सोच रहे होगे यार इतना नीचे कैसे हम optical fiber को बिछा रहे होते हैं, तो इसके लिए जो है एक अलग टाइप का शिप होता है जो ये बिछा रहा होता है, सारा काम शिप से ही हो रहा होता है, कोई इंसान उतना अंदर जा करके नहीं कर रहा होता है। और जनरली ये जो ऑप्टिकल फाइबर्स होते हैं इसमें हमने मल्टीपल लेयर हम लोग डालते हैं, उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं, और इसलिए बहुत ज़्यादा मोटा हो जाता है और बहुत ज़्यादा कॉस्ट भी हमारा जो है लग जाता है, इंस्टॉलेशन कॉस्ट।
बट यही वायर की अगर हम बात करें, इस optical fiber जो transmission line के ऊपर हम देते हैं वो बहुत ही पतला होता है उसके कंपैरिजन में, क्योंकि देखिए optical fiber आपका मोटा नहीं होता है, वो तो इतना पतला होता है ना कि एक मुट्ठी पर आपको optical fiber दे दी जाए ना तो उतना optical fiber आपके पूरे भारत का हर सेकंड का इंटरनेट का जो रिक्वायरमेंट है वो पूरा कर देगा। इसलिए transmission line के ऊपर वाला जो वायर होता है वो उतना मोटा नहीं होता भाई, क्योंकि ज़रूरत ही नहीं है उसको उतना मोटा बनाने की ज़रूरत क्यों है। हमने ज़मीन के अंदर जो डाला है उसे हमें बनाना पड़ रहा है, क्योंकि वहाँ पर हमने एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन लेयर दिया है, आठ आठ प्रोटेक्शन लेयर दिया है, क्योंकि भैया उसको उतना मैकेनिकल स्ट्रॉन्ग बनाना होगा, उसको हर तरीके से, मतलब अगर जैसे समुद्र के नीचे में हमने डाल रखा है तो कोई भी मछली उसको चबा सकता है, आपका इंटरनेट आ रहा है वहीं पर रुक गया भैया। तो इसलिए जो है ना हमने उसको इतना स्ट्रॉन्ग बना रखा है कि कोई भी मछली या उसको काट ना सके या उसको ख़राब ना कर सके। हालांकि वो ख़राब होता है, उसका मेंटेनेंस भी होता है, और मेंटेनेंस भी जो है उसी शिप की मदद से की जाती है। तो इसी वजह से ये जो transmission line वाला optical fiber है, इसका जो इंस्टॉलेशन कॉस्ट है उसके कंपैरिजन में काफ़ी कम होता है। अभी कुछ लोग सोच रहे होंगे कि यार इंटरनेट बस इसी को कहा जाता है, ये जो optical fiber का हमने केबल बिछा रखा है बस उतना ही है क्या? जी हाँ, मोटे मोटे तौर पे देखा जाए तो यही है मेन हमारा कंपोनेंट। और क्लियरिटी देने के लिए आपको बता दें कि जैसे मान लीजिए अभी आप यूट्यूब देख रहे हैं, राइट, तो वहाँ पे वीडियोस देख रहे हैं मेरे, तो ये वीडियोस आप कैसे देख पा रहे हैं? तो मैंने वीडियोस बनाया, अब ये वीडियोस बनाने के बाद मैं इसको अपलोड करता हूँ, तो ये जो अपलोड कर रहा होता हूँ ना, तो ये कहाँ जाता है?
तो ये मेरे कंप्यूटर के हार्ड डिस्क से हम इसको यूट्यूब के जो सर्वर है उसका जो डेटा सेंटर है वहाँ पे अपलोड कर देते हैं, उसका एक कॉपी भेज देते हैं, तो वहाँ पे चल जाता है। अब वो एक ऐसा, उसको मेमोरी कार्ड भी आप समझ सकते हैं, एक बहुत बड़ा मेमोरी कार्ड है जो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन चल रहा है, राइट। अब वहाँ पे मैंने अपलोड कर दिया, उसका कॉपी एक दे दिया है। अब कोई भी बंदा अगर मेरा वीडियोस देखना चाहता है तो उस, उस मेमोरी कार्ड में जो पड़ा हुआ है ना, वहाँ से वो देख पाता है। वो कैसे देख पाएगा? तभी देख पाएगा कि जब वहाँ से वो डेटा को एक्सेस कर पाएगा। एक्सेस करने का क्या तरीका है? या तो वायरलेस कर लो या तो आप वायर्ड के थ्रू करो। तो वायरलेस तो आप कर नहीं सकते हो। मान लो कि मैं इंडिया में हूँ, कोई अमेरिका से देख रहा है, राइट, या किसी और जगह से देख रहा है, तो उड़ के तो नहीं जाएगा ना। हाँ, वायरलेस कम्युनिकेशन होता है पर वो उतना लॉन्ग डिस्टेंस तक नहीं हो पाता है, कमज़ोर हो जाता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, मैं पहले भी बताया मैंने। इसलिए हम वायर्ड कम्युनिकेशन का यूज़ में लेते हैं। optical fiber से हमने बहुत बड़ा जाल बिछा रखा है कि किसी भी दुनिया का कोई भी किसी कोना में बैठा हुआ वो मेरी वीडियो आराम से देख सकता है। अभी कुछ लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि भाई मेरे मोबाइल फ़ोन से तो कोई optical fiber कनेक्टेड नहीं है, तो फिर हम कैसे यूज़ कर पा रहे हैं इंटरनेट अपने फ़ोन में। तो देखिए, आप किसका नेटवर्क यूज़ कर रहे होते हैं? आप सेल टावर का नेटवर्क यूज़ कर रहे होते हैं, और जितने भी सेल टावर होता है वो सब आपस में एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होते हैं इस optical fiber के थ्रू, और आपके टावर तक जा कर के वहाँ से वायरलेस कम्युनिकेशन होता है, आपके फ़ोन तक भेजता है। और आप जानते हैं कि इसका भी कुछ रेंज होता है, आप कई कई जगह पे जाते हैं, आपको बताता है कि आपके फ़ोन में नेटवर्क नहीं है। वो क्यों है? क्योंकि आप उस रेंज से बाहर चल गए, तो वहाँ से आपको समझ में आ रहा है कि उस टावर का क्षमता भाई एक रेडियस को ही वो कवर कर पाता है, उसके बाहर चल जाओगे तो आपको नेटवर्क नहीं मिलेगा। तो ये सेल टावर की कहानी अगर आपको जानना है तो इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, आप जाकर के देख सकते हैं, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो उम्मीद है आज की जो हमारी टॉपिक थी उसके बारे में जो है आपको एक अच्छा सा आइडिया मिल गया होगा, आपको समझ में आ गया होगा ये OPGW wire क्या होते हैं, इसको क्यों यूज़ में ले रहे होते हैं, कैसे इसकी मदद से जो हम इंटरनेट यूज़ में ले पा रहे होते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करके बताएं, कोई सवाल रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में बताएं। मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, till then take care, bye bye.